Hello and welcome guys, BSc nursing karne se pahle यह hakikat jaanloBsc। जी बिल्कुल, जो नए स्टूडेंट हैं जो Bsc nursing कर रहे हैं उन्हें Bsc nursing karne se pahle यह वीडियो ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में हम बताएंगे कि Bsc nursing में आगे किस प्रकार क्या होता है। क्योंकि आप नए हो, काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जिन्हें इनका पता नहीं होता, फिर बाद में पछताते हैं Bsc nursing के दौरान। तो गाइज Bsc nursing यदि आप कर रहे हो तो सबसे पहले ये वीडियो ज़रूर देखिए, क्योंकि इसमें मैं आपको ऐसी बात बताने जा रहा हूँ जो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगी। तो सबसे पहले हम चलते हैं अपनी ब्लैक बोर्ड स्क्रीन पर। तो गाइज हम अपनी स्क्रीन पर आ चुके हैं। सबसे पहले आपको बता दूं, नर्सिंग सेक्टर में दो कोर्सेज हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट Bsc nursing में जाते हैं, काफ़ी सारे स्टूडेंट GNM में। तो यदि आप Bsc nursing करोगे तो आगे आपको मैं पहले बता दूं, केवल और केवल आपके इंग्लिश लैंग्वेज चलेगी। जी बिल्कुल, केवल और केवल आपके इंग्लिश लैंग्वेज चलेगी। अब उसके बारे में क्या सॉल्यूशन है उसका इस वीडियो में बात करूंगा आगे। और GNM की बात करें तो GNM में इंग्लिश और हिंदी दोनों सब्जेक्ट चलती हैं गाइज। GNM में इंग्लिश और हिंदी, और Bsc nursing में केवल इंग्लिश चलती है। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट अब मतलब टेंशन में आ गए कि सर इंग्लिश चलती है, हम तो हिंदी मीडियम से है, हमारा क्या होगा। और काफ़ी सारे जो इंग्लिश मीडियम से है उनके तो फ़ायदा हो गया। तो गाइज इस वीडियो में इसी के बारे में मैं बात करूँगा। अभी सबसे पहले आपको मैं कुछ सब्जेक्ट दिखा देता हूँ जो Bsc nursing 1st year में चलते हैं। सबसे पहले आपको सो गाइज आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो कि Bsc nursing 1st year में कौन सा सब्जेक्ट चलता है। सबसे पहले यहाँ पर लिखा हुआ है इंग्लिश। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट बोलेंगे कि सर इंग्लिश भी चलता है। स्टूडेंट आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों सब्जेक्ट चलते हैं फर्स्ट ईयर में, केवल उन्हें केवल पास करना होता है, उनका इतना रोल नहीं होता है। तो इस हिंदी और इंग्लिश इन दो ये सब्जेक्ट तो आप छोड़ दो, इसका तो कोई व्यवस्था महत्व नहीं है। तो थोड़ा और नीचे चलते हैं तो यहाँ पर दे रखा है सेकंड पर एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी। तो एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी ये आपका एक सब्जेक्ट है, मानो ये फर्स्ट सब्जेक्ट हो गया। तो एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी। और सेकंड सब्जेक्ट है आपका न्यूट्रिशन एंड बायोकेमिस्ट्री, ये आपका दूसरा सब्जेक्ट हो गया गाइज, न्यूट्रिशन एंड बायोकेमिस्ट्री। और तीसरे सब्जेक्ट की बात करें तो तीसरे सब्जेक्ट प्रैक्टिकल वाला, जिसका जिसमें आपका प्रैक्टिकल होगा फाउंड फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग, इसमें आपका प्रैक्टिकल होगा, यह तीसरा सब्जेक्ट है गाइज। चौथा सब्जेक्ट की बात करें तो चौथा सब्जेक्ट है साइकोलॉजी, इसमें मानव के बिहेवियर के बारे में आपको बताया जाएगा। और पांचवा सब्जेक्ट है माइक्रोबायोलॉजी, यानी कि इसमें सूक्ष्म जीवों का अध्ययन किया जाएगा। तो गाइज कुल पांच सब्जेक्ट हैं आपके, इसे थोड़ा जूम आउट करके दिखा देता हूँ। ये देखिए गाइज, कुल पांच सब्जेक्ट हैं आपके Bsc nursing 1st year में। तो आपको सबसे पहले मैं बता दूं, इनमें केवल आपको इंग्लिश लैंग्वेज में आपसे क्वेश्चन, इंग्लिश लैंग्वेज में आपका क्वेश्चन पेपर होगा, साथ ही इंग्लिश लैंग्वेज में आपकी बुक होगी। तो गाइज जो स्टूडेंट मतलब इंग्लिश लैंग्वेज में जिन स्टूडेंटों को पता नहीं है गाइज, अभी आप इंग्लिश की प्रिपरेशन कीजिए, इंग्लिश में आप तैयारी कीजिए ट्वेल्थ में, ताकि आपकी स्ट्रिंग हो सके। तथा तो गाइज आप देख रहे हो इसी प्रकार इंग्लिश वाली बुक की आपके वहाँ पर अलाउड होंगी। आप देख सकते हो कुल पाँच सब्जेक्ट है ये। इसी प्रकार आपकी इंग्लिश की बुक चलेगी। अब इंग्लिश, अब हिंदी मीडियम वालों को क्या करना है मैं इस वीडियो में बताऊंगा। सबसे पहले तो हिंदी मीडियम वालों को कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ पर सबसे पहले आपको यानी कि आपको केवल इंग्लिश में कुछ ही टॉपिक होंगे जो आपको हार्ड लगेंगे, बाकी कुछ टॉपिक का वो एकदम धीरे धीरे यदि आप फिर प्रयास करोगे तो आपको पूरा लैंग्वेज है वो समझ में आने लगेगा। तो इस वीडियो का बनाने का क्या मोटिव था कि काफ़ी सारे स्टूडेंट हमें पूछते रहते हैं कि सर आप हम हिंदी मीडियम से हैं तो कृपया जो प्रिपरेशन है वो हिंदी मीडियम में कराए। काफ़ी सारे स्टूडेंट पूछते हैं कि सर हम इंग्लिश मीडियम से हैं तो प्रिपरेशन इंग्लिश मीडियम में करवाए। तो गाइज आपको अधिक से अधिक इंग्लिश पर फोकस करना, जितना आप इंग्लिश पर फोकस करोगे उतना ही आपके लिए बेस्ट रहेगा गाइज। तो आपको सबसे पहले इंग्लिश पर, चलिए आपको कुछ दिखा भी देते हैं कि किस प्रकार वहाँ पर आपको नोट्स लिखने होते हैं और किस प्रकार से वहाँ पर पेपर, पेपर भी दिखा देता हूँ गाइज अभी। तो चलिए तो गाइज ये देखिए किसी बुक का प्रिंट आउट मैंने लिया है। तो इस प्रकार आपके इंग्लिश में चलेगा, आपको समझाने के लिए मैंने ये प्रिंट आउट लिया है। तो बिल्कुल आप देख रहे हो इंग्लिश में यहाँ पर चलेगा, माइक्रोबायोलॉजी से ये लिया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बिल्कुल इंग्लिश में लिखा गया है। तो सबसे पहले आपको कुछ पेपर भी दिखा देता हूँ मैं। तो गाइज इस प्रकार से आपको नोट्स बनाने होंगे, जैसा कि आप देख रहे हो यहाँ पर टाइप ऑफ एक्सरसाइज, यहाँ पर एक्सरसाइज के प्रकार बताए गए, एक्टिव एक्सरसाइज, पैसिव एक्सरसाइज। तो इस प्रकार से आपको इंग्लिश में नोट्स बनाने होंगे और इंग्लिश में पढ़ना होगा, इंग्लिश में आपका पेपर होगा। तो पेपर भी दिखा देता हूँ मैं अभी आपको। तो गाइज आपके सामने पेपर शो होगा, हो रहा होगा। तो इस प्रकार से आपका पेपर इंग्लिश में ही पूछा जाएगा गाइज, आप देख सकते हो अपने स्क्रीन पर। तो आपका ये पेपर होगा, इस प्रकार से आपको इंग्लिश में पूछा जाएगा गाइज, आप देख सकते हो पेपर। तो आपको इंग्लिश पर अधिक फोकस करना है। इस वीडियो को बनाने का यही मोटिव था कि आपको पहले से ही पता चल जाए कि आपके आगे इंग्लिश आने वाली है और इंग्लिश में ही आपके सब कुछ चलेगा गाइज। और जबकि GNM वालों के लिए हिंदी और इंग्लिश दोनों को यानी कि प्राथमिकता दी जाती है स्टूडेंट। मैं भी आगे चलकर हिंदी हो जाए, लेकिन अभी आपको इंग्लिश में ही फोकस करना पड़ेगा। उम्मीद है यह वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस रखिए, क्योंकि ऐसी अपडेट मैं इस चैनल पर लेकर आता रहता हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।